Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, यह Physical Education के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सीरीज चल रहा है, सीरीज नंबर तेरह है। दोस्तों, जितने भी प्रीवियस ईयर में विगत वर्षों में क्वेश्चंस प्रत्येक टॉपिक से पूछे गए हैं, उन सब क्वेश्चंस को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। तो दोस्तों, प्रत्येक क्वेश्चंस का सही आंसर देने के साथ जहां आवश्यक है वहां उस प्रश्न का मैं उस उत्तर का एक्सप्लेन भी कर रही हूँ। दोस्तों, चाहे K V S, N V S, T G T, P G T, L T, किसी भी एग्जाम्स के लिए आपके लिए वेरी हेल्पफुल है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है एक एक क्वेश्चन आपके लिए। एंड दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के सभी videos T G T, P G T, K V S, N V S, L T के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करके करते हैं आज के सीरीज। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों कि एक लंबी दूरी के धावक को खुराक में सबसे अधिक मात्रा ग्रहण करना चाहिए। किसकी करना चाहिए? वसा की, कि प्रोटीन की, कार्बोहाइड्रेट की, कि खनिज पदार्थों की? इसका सही जवाब है कार्बोहाइड्रेट की। एक लंबी दूरी के धावक को कार्बोहाइड्रेट की सबसे अधिक मात्रा ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि सारी गतिविधियों में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कार्बोहाइड्रेट ही है। यह शरीर को तेजी से ऊर्जा एवं ताकत प्रदान करता है और लंबे समय के लिए इन्हें भंडारित नहीं किया जा सकता कार्बोहाइड्रेट को। जिन खेल क्रीड़ा गतिविधियों में अधिक सहन शक्ति की आवश्यकता होती है, उन खेलों में खुराक के रूप में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सबसे अधिक दी जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भोजन में ऊर्जा का प्रमुख साधन है कौन सा है? तो कार्बोहाइड्रेट ही है प्रमुख साधन, क्योंकि तुरंत ऊर्जा, ऊर्जा प्रदान करता है। और सबसे ज्यादा संख्या में सबसे ज्यादा ऊर्जा किस कौन प्रदान करता है दोस्तों? वसा करता है। और तुरंत, ये इसलिए तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है कार्बोहाइड्रेट, इंस्टेंट एनर्जी सोर्स है, इसलिए इसको भोजन में ऊर्जा का प्रमुख साधन कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक किशोर व्यक्ति के भोजन में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का अनुपात होना चाहिए, कितना होना चाहिए? इसका सही आंसर है फोर वन वन, यानी सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट फिर प्रोटीन व वसा लेना चाहिए।
दोस्तों, संतुलित आहार वह हो होता है जो भोजन का उन खाद्य पदार्थों से ग्रहण किया जाता है जिसमें हमारे शरीर की समस्त आवश्यकताओं को पूर्ति कर सके, यानी उन सभी पोषक पदार्थों का निश्चित मात्रा में सभी आवश्यक तत्वों को शरीर की आवश्यकता के अनुसार पूर्ति कर सके। संतुलित आहार का अर्थ है भोजन के सभी समूहों से भोजन की उचित मात्रा लेना। क्या है इसके मुख्य बिंदु है कि इसमें उचित मात्रा के सभी आवश्यक तत्व समावेश होना चाहिए। इसे भोजन के भिन्न तत्वों के बीच निश्चित अनुपात होना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का अनुपात फोर वन वन होना चाहिए। भोजन आसानी पूर्वक सुपाच्य होना चाहिए और भोजन को पकाना आवश्यक है क्योंकि यह खाद्य पदार्थों को निसंक्रमित करता है और इससे रुचिकर एवं आसानी पूर्वक सुपाच्य बनता है। जिसे दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, जल, खनिज लवण एंड विटामिन्स, ये छह पोषक तत्व हैं जिन इन सब का संतुलित मात्रा में निश्चित अनुपात में हमारे शरीर में लेना ही संतुलित आहार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि संतुलित आहार में होना चाहिए क्या क्या होना चाहिए? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, उपयुक्त सभी। तो इसका सही जवाब है उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लाइकोजन योजक को किस कार्यकलाप में लाभकारी माना जाता है जिसमें मुख्यतः शामिल होता है? क्या शामिल होता है ग्लाइकोजन योजक में? यह बात किसी कर रहा है दोस्तों? ग्लाइकोजन योजक यानी कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग की बात कर रहा है। जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग एक एर्गोजेनिक एड्स होता है जो प्रदर्शन क्षमता को बढ़ाने में काम आता है। ये पोषणात्मक एर्गोजेनिक एड्स के अंतर्गत आता है। तो ग्लाइकोजन योजक यानी कार्बोहाइड्रेट लोडिंग किस कार्यकलाप में प्रमुखतः लाभकारी होता है? तो सहनशीलता वाले खेलों में या सहनशीलता में लंबे समय की क्रिया में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन सहिष्णुता, यानी एंड्योरेंस में शामिल होता है, एंड्योरेंस सहनशीलता वाले खेलों में। यह क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट लोडिंग यानी ग्लाइकोजन योजक व्यक्ति को कम थकान के साथ ऊर्जा प्रदान करता है, जो शारीरिक गतिविधियों के लिए आवश्यक होता है, एथलीटों के लिए सबसे लाभकारी माना जाता है और एंड्योरेंस वाले खेलों में इसका ज्यादा प्रयोग होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशीय कार्य में ऊर्जा प्रदान करने वाले तीन मूल खाद्य पदार्थ हैं। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसमें दिया है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, मिनरल। तो इसमें क्या पूछा है? मांसपेशी कार्य में ऊर्जा प्रदान करने वाले तीन मुख्य खाद्य पदार्थ कौन कौन से हैं? तो तीन मुख्य खाद्य पदार्थ हैं आपके कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा। A C E. Option number A correct answer. Carbohydrate, protein, वसा मांसपेशी कार्य में ऊर्जा के लिए तीन मुख्य खाद्य पदार्थ हैं। शरीर में ऊर्जा की कमी होने पर सर्वप्रथम कार्बोहाइड्रेट का उपयोग होता है, फिर वसा के ऑक्सीकरण द्वारा ऊर्जा उत्पन्न किया जाता है और सबसे अंतिम चरण में प्रोटीन का उपयोग ऊर्जा के लिए किया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है कि सबसे पहले अगर शरीर में ऊर्जा की कमी हो गई तो सर्वप्रथम कार्बोहाइड्रेट का उपयोग होता है, उसके बाद फिर वसा के ऑक्सीकरण द्वारा ऊर्जा उत्पन्न किया जाता है, सबसे लास्ट में सबसे अंतिम चरण में प्रोटीन का उपयोग ऊर्जा के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? किससे नहीं होती है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, वसा किससे नहीं होती है ऊर्जा? जैसा दोस्तों आप सब जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा से हमको ऊर्जा प्राप्त होती है और ऊर्जा का तीन मुख्य पदार्थ होते हैं, जबकि विटामिन एंड मिनरल्स जो होते हैं हमें ऊर्जा प्रदान नहीं करते हैं। ये हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं और उपापचय दर को बढ़ाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा विटामिन। और विटामिन जो होते हैं एक कार्बनिक यौगिक होते हैं, सूक्ष्म मात्रा में जंतु शरीर के सामान्य उपापचय के लिए आवश्यक होते हैं। यद्यपि ये ऊर्जा प्रदान नहीं करते, लेकिन अन्य ईंधन पदार्थों के संश्लेषण एवं सही उपयोग का नियंत्रण करते हैं। इनकी कमी से, विटामिन वगैरह की कमी से उपापचय त्रुटिपूर्ण होकर शरीर को रोग मुक्त, रोग युक्त बना देता है। तो दोस्तों यह क्या काम आता है? हमारे उपापचय दर को बढ़िया बनाता है, अच्छा बनाता है विटामिन। इसलिए इन्हें वृद्धि तत्व एवं इनकी कमी से, इसलिए विटामिन को क्या बोला जाता है? वृद्धि तत्व बोला जाता है। तो क्वेश्चन आगे पूछ सकता है कि वृद्धि तत्व किससे बोला जाता है, इसलिए हर एक पॉइंट को आपको ध्यान में रखना जरूरी है। और इनकी कमी से उत्पन्न रोगों को अपूर्णता रोग कहा जाता है। विटामिन की कमी से यदि कोई रोग हो रहा है तो उसको अपूर्णता रोग के में गिनती किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शरीर में विटामिन और मिनरल का मुख्य कार्य है। दोस्तों इसका आंसर आप सही दीजिएगा क्योंकि इसके बारे में एक्सप्लेन मैं कर चुकी हूँ। चार ऑप्शन है कि संतुलित, ये है संतुलित शारीरिक कार्य जैसे कि होमियोस्टेसिस, बी है फलों और सब्जियों का ध्वस्त करना, सी है संक्रमण से बचाना, डी है साधारण वृद्धि विकास और उपापचय को प्राप्त करना। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? Option number D correct answer. जैसा कि मैं अभी तुरंत बताई हूँ कि विटामिन एंड मिनरल्स उपापचय दर में और वृद्धि तत्व बोला जाता है, उपापचय दर को अच्छा करता है। तो सामान्य वृद्धि विकास और उपापचय दर को प्राप्त करना विटामिन एंड मिनरल्स का मुख्य कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से सबसे कम कैलोरी प्रदान करने वाला खाद्य पदार्थ है। चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से सबसे कम खाद्य कैलोरी प्रदान करने वाला खाद्य पदार्थ कौन है? गाय का दूध, अंडा, मक्खन, पनीर। जैसा जैसा कि दोस्तों आप सब दिमाग लगा सकते हैं, जैसे कि मक्खन यानी घी में सबसे ज्यादा पाया जाता है, उसके बाद पनीर में पाया जाता है, उसके बाद अंडे में पाया जाता है, उसके बाद गाय के दूध में पाया जाता है। तो सबसे इस चार ऑप्शनों में से जो ऑप्शन दिया है, नेक्स्ट टाइम कोई भी क्वेश्चन दे सकता है, ऑप्शन बदल सकता है, बट जो चार ऑप्शन दिया है उसमें से सबसे कम कैलोरी प्रदान करने वाला पदार्थ कौन है? तो गाय का दूध, option number A correct answer है। दोस्तों संयुक्त राज्य कृषि विभाग यानी United State Department of Agriculture USDA के मानक के अनुसार प्रति 100 ग्राम गाय के दूध में 42 कैलोरी, अंडे में 115 कैलोरी, मक्खन में 717 कैलोरी और पनीर में 402 कैलोरी ऊर्जा पाई जाती है। अतः विकल्प एक गाय का दूध अभीष्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में से किसमें कैलोरी सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है? इसका आंसर तो आप दे सकते हैं दोस्तों, अभी तुरंत बताई हूँ कि मक्खन में सबसे ज्यादा ऊर्जा पाई जाती है। Option number B correct answer. Next question है दोस्तों कि कार्य के आधार पर भोज्य पदार्थों को कितने भागों में बांटा गया है? कार्य के आधार पर भोज्य पदार्थों को तीन भागों में बांटा गया है। Option number B correct answer. कौन कौन से तीन भागों में बांटा गया है? एक ऊर्जा प्रदान करने वाले भोज्य पदार्थ, एक शरीर निर्माण करने वाले, एक सुरक्षा प्रदान करने वाले। ऊर्जा प्रदान करने वाले में कार्बोहाइड्रेट एंड वसा, जो अनाज और वसा चीनी से प्राप्त किया जाता है, और शरीर निर्माण में प्रोटीन हो गया, एंड सुरक्षात्मक भोजन में विटामिन एंड खनिज जो फल और सब्जियों से प्राप्त किया जाता है, और प्रोटीन दाल दूध मांस इस सबसे प्राप्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा का अच्छा स्रोत है मक्खन, आलू, दूध, मछली। मक्खन, आलू, दूध, मछली, वसा का सबसे अच्छा स्रोत इसमें कौन है? तो सबसे अच्छा स्रोत मक्खन है। यह दोस्तों वसा भोजन का एक अत्यंत आवश्यक तत्व है। यह भी वसा भी रासायनिक यौगिक जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना होता है। दोस्तों ध्यान रखने वाली बात यह है कि वसा और कार्बोहाइड्रेट दोनों कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना होता है, जबकि प्रोटीन जो होता है उसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन भी पाया जाता है, इसलिए वो सबसे अलग माना जाता है। वसा जो होता है वो पशुओं से प्राप्त होता है, यानी एक एनिमल प्रोटीन होता है, वसा होता है, एक वेजिटेबल यानी वनस्पति जन्य वसा होता है। पशुओं से प्राप्त वसा में आपका मक्खन सबसे अच्छा स्रोत होता है, फिर घी, दही, मछली का तेल, दूध, पनीर, मांस, अंडा, ये सब पशुओं से प्राप्त होता है। वनस्पति जन्य में सूखे मेवे, तिल, नारियल, सोयाबीन, अनाज, सरसों का तेल, अलसी, बिनौला, ये सब आपके स्रोत हैं वसा के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोटापे के निम्नलिखित कारण हैं। मोटापे का कारण क्या हो सकता है दोस्तों? चार ऑप्शनों में से आप ध्यानपूर्वक बताइएगा। पहला है बिना किसी रोक टोक के खाना खाना, बी है कम व्यय की अपेक्षा अधिक कैलोरी लेना, सी है ज्यादा ताकत लगाकर व्यायाम करना, डी है बार बार खाने की आदत होना। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो दोस्तों सबसे एग्जैक्ट आंसर इसका होगा कम व्यय की अपेक्षा अधिक कैलोरी लेना, यानी एक सक्रिय व्यक्ति को 3000 कैलोरी से लेकर 8000 कैलोरी तक प्रतिदिन आवश्यक हो सकती है। यह मात्रा व्यक्ति के आकार, उसके भार, उसकी आयु, उसके शारीरिक दशा व प्रतिदिन किए जाने वाले कार्य की तीव्रता पर निर्भर करती है कि उसको कितना लेना चाहिए कैलोरी। यदि कोई व्यक्ति अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में कैलोरी ग्रहण कर लेता है और उसके अनुसार कम व्यय में, उसके अनुसार उसका व्यय कम करता है, तो उसमें मोटापे यानी ओबेसिटी की संभावना बढ़ जाती है। यानी कि जितना आपको उतना ही कैलोरी लेना है जितना आप व्यय कर सके, जितना कार्य करते हैं उसकी अपेक्षा आपको लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मोटापे का क्या कारण है? विटामिन की कमी, की खनिज की कमी, की अत्यधिक कैलोरी ग्रहण करना, कि उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अत्यधिक कैलोरी ग्रहण करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। जैसा कि आप सबको पता है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत ग्रंथि। दोस्तों यहीं पे यदि पूछ देता कि शरीर की सबसे अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है, तब थायराइड ग्रंथि होता। और ये पूछ देता कि बाह्य स्रावी ग्रंथियों में यानी मिक्स ग्रंथि कौन है, मिक्स ग्रंथि जो अंतःस्रावी बाह्य स्रावी दोनों होता है तो अग्नाशय, पैंक्रियाज। यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यह डेढ़ से दो किलो का होता है दोस्तों। यह विटामिन या पित्त रस का स्राव करती है जो वसा का पाचन करता है। विटामिन ए का संश्लेषण भी यकृत करता है। यकृत प्रोटीन विघटन के फलस्वरूप उत्पन्न जो विषैले पदार्थ होते हैं अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देता है और इसको वृक्क के रास्ते बाहर निकल देता है। कार्बोहाइड्रेट उपापचय के अंतर्गत यकृत जो होता है रक्त के ग्लूकोज वाले भाग को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करके अपने में कन्वर्ट, अ, संचित करके रखता है एंड संचित पोषक तत्वों के रूप में यकृत कोशिका में संचित कर लेता है इन सबको। और जब शरीर को आवश्यकता होती है ऊर्जा की तो पुनः ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है कौन सी है? तो आप समझ गए कि यकृत ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? अंग पूछा है, ध्यान रखिएगा, ग्रंथि नहीं पूछा है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? ऑप्शन है हृदय, यकृत, फेफड़ा, कोई नहीं। तो दोस्तों मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा होता है, इसलिए इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रासायनिक रूप से लिपिड को किस रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है वसा। दोस्तों वसा का रासायनिक नाम लिपिड होता है और इसलिए इसे कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा न केवल हमारे स्वाद को बढ़ाता है बल्कि यह हमारे की रक्षा भी करते हैं। किसकी रक्षा करते हैं? बाल की, नाखून की, आंख की, त्वचा की, किसकी? तो यह सही ऑप्शन होगा बाल की। यूपी पीजीटी 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि वसा न केवल हमारे स्वाद को बढ़ाता है बल्कि हमारे बाल की रक्षा करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयरन किस खाद्य सामग्री में उपलब्ध है? अंडे एवं मांस में, पनीर में, हरी सब्जियों में, इनमें से सभी में। तो दोस्तों option number D correct answer, इनमें सभी में आयरन यानी लोहा उपस्थित होता है। लोहा अर्थात आयरन आरबीसी में यानी लाल रक्त कोशिकाएं कोशिकाओं में ऑक्सीजन युक्त यौगिक हीमोग्लोबिन पैदा करने में सहायक होता है। यह खनिज मांस, मछली, जिगर, अंडों, हरी सब्जियों, शलजम, पनीर, गेहूं, खमीर से मिलता है। शरीर को प्रतिदिन 10 मिलीग्राम आयरन की आवश्यकता होती है। कितना होती है? 10 मिलीग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एनीमिया यानी रक्त की कमी का मुख्य घटक निम्नलिखित में से कौन सा है? तो एनीमिया कैसे हो जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, हीमोग्लोबिन की कमी। हीमोग्लोबिन की कमी हो जाने से रक्त अल्पता यानी एनीमिया हो जाता है। इसकी कमी होने से लोहा यानी आयरन हीमोग्लोबिन के उत्पादन के लिए अति आवश्यक होता है। इसकी कमी के कारण रक्तहीनता हो जाती है। यकृत, यह यकृत, मांस, अंडे, सूखे मेवे, पालक, केला, हरी पत्तेदार सब्जियों में पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होता है। दोस्तों जब हमारे शरीर में लौह तत्व की कमी हो जाएगी तो हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाएगी, और जब हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा तो आरबीसी कम हो जाएगा, आरबीसी कम हो जाएगा तो हमारे शरीर में रक्त की कमी हो जाएगी। इसी को एनीमिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हीमोग्लोबिन बनाने के लिए किस तत्व की तत्व की आवश्यकता होती है? तो option number C correct answer लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बार बार ऐसा ही पूछा है कि लोहे से क्या निर्मित किया जाता है जिसे हम आहार से प्राप्त करते हैं? तो इसका भी सही आंसर होगा हीमोग्लोबिन। दोस्तों एक सामान्य व्यक्ति में हीमोग्लोबिन की मात्रा लगभग 100 एमएल रुधिर में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। हाँ, हीमोग्लोबिन क्या करता है दोस्तों? ये ऑक्सीजन के परिवहन का कार्य करता है। ऑक्सीजन को हमारे समस्त शरीर के अंगों तक पहुंचाता है कौन? हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वृद्धि को व्यक्त करता है? आंतरिक शारीरिक क्रिया में परिवर्तन, की लंबाई एवं वजन में परिवर्तन, की मनोवैज्ञानिक क्षमता में परिवर्तन, की सामाजिक चिंतन में परिवर्तन। सोच समझ के इसका आंसर दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा शब्द वृद्धि को व्यक्त करता है? वृद्धि और विकास, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले पाठ में इसको अच्छे से समझाया गया है दोस्तों कि वृद्धि और विकास होता क्या है। उस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल के Playlist में जाकर के जरूर देख सकते हैं। तो वृद्धि मतलब होता है जिसमें जिसको मापा जा सके, जो एक निश्चित समय तक बढ़ता है। विकास मतलब होता है वो अनंत समय, जन्म से मृत्यु तक सतत प्रक्रिया होती है विकास की। अब वृद्धि का मतलब जिसको मापा जा सके, एक निश्चित पैमाना में बढ़े, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, लंबाई एवं वजन में परिवर्तन। ठीक है दोस्तों, वृद्धि जो होता है वो आकार, ऊंचाई, लंबाई, भार में बढ़ोतरी होता है, इसका मापन किया जा सकता है, जबकि विकास का मापन नहीं किया जा सकता है। हमारे व्यवहार में परिवर्तन, कोई सीख रहे हैं नया क्रिया, ये निरंतर चलता रहता है, ये विकास को मापा नहीं जा सकता है। तो दोस्तों बी, ऑप्शन बी के अलावा जो भी ऑप्शन है वो विकास को व्यक्त करता है, जैसे कि आंतरिक क्रिया, शारीरिक क्रिया में परिवर्तन, मनोवैज्ञानिक क्षमता में परिवर्तन, सामाजिक चिंतन में परिवर्तन, ये सब विकास को व्यक्त करता है। जबकि लंबाई एवं वजन में परिवर्तन किसको व्यक्त करता है? वृद्धि को व्यक्त करता है। तो दोस्तों वृद्धि एवं विकास से एक क्वेश्चन जरूर रहेगा, इसको आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों आज बस इतना ही, नेक्स्ट सीरीज में और क्वेश्चंस होंगे। I hope कि दोस्तों मैं आपको अच्छे से समझा पा रही हूँ, आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे वीडियो को जरूर वॉच किया कीजिए। एंड जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं दोस्तों थियोरेटिकल, थियोरेटिकल सब्जेक्ट में, उन सबको भी मैं पूरा करूंगी। और जो डेली बेसिस पे MCQ क्वेश्चंस का सीरीज है ये डेली बेसिस पे आता रहेगा प्रत्येक टॉपिक पे दोस्तों, इसलिए आप डेली बेसिस पे जरूर वीडियो को वॉच किया कीजिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।